बिलासपूर शहर की सडकों पर बिना हेलमेट के दो पहिया वाहन दोड़ाना महेंगा पड़ सकता है क्योंकि इन दिनों बिलासपूर पुलिस प्रशासिन द्वारा एक विशेश अभियान चिलाया गया है जिसके तहट बिना हेलमेट के दो पहिया वहन चलाने वालों के चलान किये जा रहे हैं पिछले कल से शुरू हुई इस अभियान के तहट जगे जगे नाके लगा कर जहां नियमों को तोड़ने वाली चालकों के चलान किये जा रहे हैं वहीं उन्हें हेलमेट पहनने के लिए भी चागरू किया जा रहा है अभी तक पुलिस ने करीब 68 चालान करके 8400 रुपे जुर्माना वसूला शुकरवार को भी सदर पुलिस थाना के असेच्चो यश्वन ठाको ने अपनी टीम के साथ गुर्द्वारा चौक पर नाका लगा कर बिना हेलमेट के दोपहिया वहन चलाने वालों के चलान किये इस तोरान कई वहांचालकों के पास गारी से संबंदित कागजात भी नहीं थे और कई गारियों में नंबर प्लेट नहीं थी ऐसे वहांचालकों पर भी पुलिस त्वारा कारवाई की गई इस बारे में एसे वहां कम स्पीड में चलाने सहीद हेलमेट का प्रियो करने का आगरी किया है एपल न्यूज के लिए बिलासपूर से सुरेंडर जम्वाल की रिपोर्ट राइडर और पिलियन राइडर हैं दोनों ही हेलमेट पहने हैं ताकि हम विलासपूर की शड़कों को सेफ बना सके जनता के